हाय गाइस गाइस हमें मार्केट के अंदर एक्सपायरी के दिन से लेकर और फ्राइडे के क्लोजिंग तक मार्केट में एक हैवी सेलिंग देखने के लिए मिली है। तो बहुत सारे ट्रेडर का यह कहना है कि क्या यह हैवी सेलिंग मंडे के दिन भी कंटिन्यू रहेगी या मंडे के दिन मार्केट रिकवर हो जाएगा। चलिए आज के वीडियो में इसी लेवल पर आकर डिस्कशन करते हैं, देखिए और समझते हैं कि मार्केट मंडे के दिन क्या करने वाला है। हमारा थ्री स्टार सेटअप है और फर्स्ट स्टार सेटअप आता है हमारा एफ I D I का डेटा। ग्यारह तारीख के दिन एफ I D I का डेटा आया है। तो एफ I ने कैश सेगमेंट में यहां पर तीन हज़ार तिहत्तर करोड़ रुपए की एक हैवी सेलिंग की है और यह इस महीने की एफ I की सबसे बड़ी सेलिंग है। और अगर आप यहां पर देखेंगे एफ I index options में यहां पर छह हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़ रुपए की खरीदारी करके गए हैं। मैंने आपको हमेशा एक चीज़ समझाई है कि जब भी एफ I cash segment में हैवी सेलिंग करेंगे और इंडेक्स ऑप्शंस में हैवी बाइंग करेंगे तो मार्केट प्रीवियस क्लोजिंग से या तो गैप डाउन में ओपन हो जाएगा और अगर प्रीवियस क्लोजिंग के आसपास भी ओपन होता है तो भी हमें मार्केट में एक हैवी सेलिंग देखने के लिए मिल सकती है। लेकिन मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं कि हम सिर्फ इन दोनों इंस्टीट्यूशंस के बेस पर इनका एक एक्सपेक्टेशंस लेते हैं कि ये मार्केट को किस साइड ले जाने के लिए सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर डीआई को देखेंगे, देखेंगे तो डीआई ने केवल यहाँ पर पाँच सौ करोड़ रुपए की खरीदारी की है। सिर्फ पाँच सौ करोड़ रुपए से मार्केट में कहीं भी एक स्ट्रॉन्ग बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें नहीं देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पर हमारा एक व्यू क्लियर हो जाता है कि यह डेटा पूरी तरीके से एक निगेटिव वे में है। तो मार्केट के अंदर हमें मंडे के दिन कहीं ना कहीं एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी ज़रूर देखने के लिए मिलेगी। अब हमारा सेकंड स्टार सेटअप भी आता है, हम उसके बेस पर भी समझ लेते हैं कि हमारा सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्केट में कौन से हैं, कौन से हमारे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जिसके लेवल पर हम बाइंग और सेलिंग बना सकते हैं। देखिए, हम सबसे पहले bank nifty को समझते हैं। तो bank nifty के अंदर जो हमारा एक सपोर्ट लेवल आता है, ठीक है, वह आता है हमारा forty four thousand two hundred sixty two। जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं निकलेगा तब तक हम कहीं भी बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं बनाएंगे। और अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है, ठीक है, तो हमारा जो लेवल होगा, अगर हम यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो हमारा जो यहाँ पर लेवल होने वाला है वह होने वाला है हमारा forty four thousand four hundred eighteen, यानी कि चौवालीस हज़ार चार सौ अट्ठारह तक हम अपने ट्रेड को होल्ड कर सकते हैं। और अगर इस लेवल का भी ऊपर की साइड ब्रेकआउट होता है तो हम अपने कॉल को होल्ड कर सकते हैं, ठीक है, वरना हम यहाँ पर अपने प्रॉफिट बुकिंग को लेकर अपने ट्रेड्स को क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ समझ में आती है कि हमारा जो बाइंग अपॉर्चुनिटी है वह forty four thousand two hundred sixty two के ऊपर ही है। अब सबसे बड़ी बात आती है कि हमारा सेलिंग अपॉर्चुनिटी कौन सा है यहाँ पर bank nifty के अंदर। देखिए, हमारा जो सेलिंग अपॉर्चुनिटी आता है, जो हैवी सेलिंग हमें देखने के लिए मिलेगी, वह हमें मिलने वाली है forty four thousand one hundred वन ट्वेंटी टू के नीचे, ठीक है। जब तक मार्केट इसके नीचे नहीं जाएगा तब तक हमें कहीं भी मार्केट के अंदर एक हैवी सेलिंग देखने के लिए नहीं मिलेगी। और अगर मार्केट कल के दिन हैवी गैप डाउन में ओपन हो जाता है तो भी हमें मार्केट के अंदर एक प्राइस एक्शन बनने का वेट करना है, ठीक है। जैसे ही मार्केट में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएट होंगे तो वापस से हमें मार्केट के अंदर एक हैवी सेलिंग देखने के लिए ज़रूर मिलेगी, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। मैं एक चीज़, मैं इन लेवल्स को दोबारा से क्लियर आप लोगों को कर देता हूँ। हमारी बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी यहाँ पर 44,262 के ऊपर और स्ट्रॉन्ग बाइंग अपॉर्चुनिटी जो है वह हमारी 44,418 के ऊपर है, ठीक है। और हमारी जो सेलिंग अपॉर्चुनिटी होगी वह हमारी स्ट्रॉन्ग सेलिंग अपॉर्चुनिटी आएगी यहाँ पर 44,122 के नीचे। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। देखिए, समझते हैं कि nifty के अंदर हम मंडे के दिन मार्केट में किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। देखिए, जो nifty में हमारा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जिसके ऊपर हमें खरीदारी करनी है वह आता है हमारा यहाँ पर 19,435, यानी कि जब तक मार्केट 19,435 के ऊपर नहीं निकलता है तब तक कहीं भी हम nifty के अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं ढूंढने वाले हैं। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है तो हमारा जो एक यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलने वाला है हमें, पहला यहाँ पर जो रेजिस्टेंस मिलेगा वह मिलेगा हमें 19,479, यानी कि 19,480 के आसपास मार्केट के अंदर हमें एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो एक हैवी सेलिंग आएगा, ठीक है, तो वह मिलने वाला है हमें यहाँ पर। मैं आपको हैवी सेलिंग बताता हूँ, वह आएगा हमारा यहाँ पर 19,415, ठीक है। जब तक मार्केट इसका ब्रेकडाउन नहीं करेगा तब तक हमें कहीं भी nifty के अंदर हैवी सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने के लिए नहीं मिलेगी। मैं एक बार वापस से आपको इन लेवल्स को याद दिला देता हूं। हमारी जो बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी वह होगी हमारी 19,435 के ऊपर, ठीक है, और हम होल्ड कर सकते हैं अपने ट्रेड को 19,480 के आसपास तक। और अगर मार्केट के अंदर 19,480 का भी ब्रेकआउट होता है तो वापस से हम अपने कॉल्स को यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं और हमें यहाँ पर एक बड़े लेवल्स मार्केट में देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। और अगर हमें सेलिंग की तरफ जाना है तो जब तक मार्केट 19,415 के नीचे नहीं जाएगा तब तक कहीं भी हम मार्केट के अंदर nifty में हैवी सेलिंग नहीं देखेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि हम nifty और bank Nifty के अंदर मंडे के दिन किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.